अगर एक वक्त खा लिया तो दो दिन के लिए छुट्टी हो गई। बच्ची के लिए ताज़ा हलवा या रोटियाँ बन जाती थी। ऐसी दशा में स्वास्थ्य क्यों ना बिगड़ता? चिंता, शोक, दुरावस्था एक हो तो कोई कहे, यहाँ तो त्रयताप का धावा था। उस पर निर्मला ने दवा खाने की कसम खा ली थी। करती ही क्या? उन थोड़े से रुपयों में दवा की गुंजाइश कहाँ थी? जहाँ भोजन का ठिकाना ना था, वहाँ दवा का ज़िक्र ही क्या? दिन दिन सूखती चली जाती थी। एक दिन रुक्मिणी ने कहा, बहू, इस तरह कब तक घुला करोगी? जी है तो जहान है। चलो किसी वैद्य को दिखा लाओ। निर्मला ने विरक्त भाव से कहा, जिसे रोने ही के लिए जीना हो, उसका मर जाना ही अच्छा। रुक्मिणी, बुलाने से तो मौत नहीं आती। निर्मला, मौत तो बिना बुलाए आती है, बुलाने पर क्यों ना आएगी? उसके आने में बहुत दिन ना लगेंगे बहन। जय दिन चलती हूँ, उतने साल समझ लीजिए। रुक्मिणी, दिल ऐसा छोटा मत कर बहू, अभी संसार का सुख ही क्या देखा है। निर्मला, अगर संसार का यही सुख है जो इतने दिनों से देख रही हूँ तो उससे जी भर गया। सच कहती हूँ बहन, इस बच्ची का मुँह मुझे बांधे हुए है, नहीं तो अब तक कभी की चली गई होती। न जाने इस बेचारी के भाग्य में क्या लिखा है। दोनों महिलाएँ रोने लगी। इधर जब से निर्मला ने चारपाई पकड़ ली, रुक्मिणी के हृदय में दया का सोता सा खुल गया। द्वेष का लेश भी नहीं रहा। कोई काम करती हो, निर्मला की आवाज़ सुनते ही दौड़ पड़ती। घंटों उसके पास कथा पुराण सुनाया करती। कोई ऐसी चीज़ पकाना चाहती जिसे निर्मला रुचि से खाए। निर्मला को कभी हँसते देख लेती तो निहाल हो जाती और बच्ची को तो अपने गले का हार बनाए रहती। उसी की नींद सोती, उसी की नींद जागती। वही बालिका अब उनके जीवन का आधार है। रुक्मिणी ने जरा देर बाद कहा, बहू, तुम इतनी निराश क्यों होती हो? भगवान चाहेंगे तो तुम दो चार दिन में अच्छी हो जाओगी। मेरे साथ आओ, वैद्य जी के पास चलो, बड़े सज्जन हैं। निर्मला, दीदी जी, अब मुझे किसी वैद्य हकीम की दवा फ़ायदा ना करेगी। आप मेरी चिंता ना करें, बच्ची को आपकी गोद में छोड़े जाती हूँ। अगर जीती जागती रही तो किसी अच्छे कुल में विवाह कर दीजिएगा। मैं तो इसके लिए अपने जीवन में कुछ ना कर सकी, केवल जन्म देने भर की अपराधिनी हूँ। चाहे कुंवारी रखिएगा, चाहे विष देकर मार डालिएगा, पर कुपात्र के गले में ना मड़िएगा। इतनी ही आपसे मेरी विनय है। मैंने आपकी कुछ सेवा ना की, इसका बड़ा दुख हो रहा है। मुझे अभागिन से किसी को सुख नहीं मिला, जिस पर मेरी छाया भी पड़ गई, उसका सर्वनाश हो गया। अगर स्वामी जी कभी घर आवे तो उनसे कहिएगा कि इस करम जली के अपराध क्षमा कर दें।
रुक्मिणी रोती हुई बोली।
बहू, तुम्हारा कोई अपराध नहीं। ईश्वर से कहती हूँ, तुम्हारी ओर से मेरे मन में जरा भी मैल नहीं। हाँ, मैंने सदैव कपट किया, इसका मुझे मरते दम तक दुख रहेगा।
तुम्हारे साथ कब
निर्मला ने कातर नेत्रों से देखते हुए कहा, दीदी, कहने की बात नहीं, पर बिना कहे रहा नहीं जाता। स्वामी जी ने हमेशा मुझे अविश्वास की दृष्टि से देखा, लेकिन
कभी मैंने मन में भी उनकी उपेक्षा नहीं की। जो होना था वो तो हो ही चुका था। अधर्म करके अपना परलोक क्यों बिगाड़ती? पूर्व जन्म में न जाने कौन से पाप किए थे जिसका वो प्रायश्चित करना पड़ा। इस जन्म में कांटे बोती तो कौन गति होती? निर्मला की सांस बड़े वेग से चलने लगी। फिर खाट पर लेट गई और बच्ची की ओर एक ऐसी दृष्टि से देखा जो उसके जीवन की संपूर्ण विपत कथा की बृहद आलोचना थी। वाणी में इतनी सामर्थ्य कहाँ? तीन दिनों तक निर्मला की आँखों से आंसुओं की धारा बहती रही। वो न किसी से बोलती थी, न किसी की ओर देखती थी और न किसी का कुछ सुनती थी। बस रोए चली जाती थी। उस वेदना का कौन अनुमान कर सकता है? चौथे दिन संध्या समय वो विपत्ति कथा समाप्त हो गई। उसी समय जब पशु पक्षी अपने अपने बसेरे को लौट रहे थे, निर्मला का प्राण पक्षी भी दिन भर शिकारियों के
निशानों, शिकारी चिड़ियों के पंजों और वायु के प्रचंड झोंकों से आहत और व्यथित अपने बसेरे की ओर उड़ गया। मोहल्ले के लोग जमा हो गए। लाश बाहर निकाली गई। कौन दाह करेगा, ये प्रश्न उठा। लोग इसी चिंता में थे कि सहसा एक बूढ़ा पथिक एक बकुचा लटकाए आकर खड़ा हो गया। ये मुंशी तोताराम थे। निर्मला समाप्त।